हेलो एवरीवन, आज का हमारा जो स्टैटिक जीके का जो टॉपिक है वो है भारत के महत्वपूर्ण दर्रे, यानी जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पासेस जो हैं, दर्रे जो है, उनके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। तो देखिए India के अंदर जो है कितने इंपॉर्टेंट जो पासेस हैं और कहाँ कहाँ पर ये लोकेटेड हैं वो इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे। तो देखिए सबसे पहले हम देखते हैं कि दर्रा किसे कहा जाता है या पासेस, इसको इंग्लिश में पासेस बोला जाता है और हिंदी में इसको दर्रा कहा जाता है। तो देखिए जो पासेस होते हैं यानी जो दर्रे होते हैं वो पहाड़ों के बीच पे ऐसी जगह होती है जिसके द्वारा आप एक तरफ से क्रॉस करके दूसरी तरफ जा सकें। जैसे इस तरीके से जो है कंटिन्यूस कोई जो है रेंज दी है और आप जो है इस तरफ से जो है दूसरी ओर जाना चाहते हैं, तो यहाँ पर जो है बिल्कुल कुछ ऐसी जगह होती है जो नीचे की तरफ होती हैं और यहाँ यहाँ से आप जो है इन माउंटेन्स को आसानी से क्रॉस कर सकते हैं। अगर इस तरीके से हिल वाला एरिया है तो इसको क्रॉस करना बहुत ज़्यादा मुश्किल होगा, लेकिन इस तरीके की जो पासेस जो ये दर्रे जो बन जाते हैं, जो जगह बन जाती है, तो यहाँ इसके थ्रू जो है आप क्या कर सकते हैं, इनको ईजिली क्रॉस कर सकते हैं। तो इसलिए इसको क्या कहा जाता है, पास या दर्रा कहा जाता है। तो ये एक तरीके से पर्वतों के बीच में पाए जाते हैं और एक तरीके से ये प्राकृतिक ही बने होते हैं, प्राकृतिक मार्ग हैं जिनके द्वारा आप पहाड़ों को पार कर सकते हैं। ठीक है, ये मुख्यतः जो भारत के सात राज्य हैं और एक केंद्र शासित प्रदेश है उनके अंदर भी मिलते हैं, लेकिन हालांकि कुछ एक और राज्य हैं जहाँ पर छोटी छोटी श्रेणियाँ भी हैं, वहाँ पर भी ये पासेस मिल सकते हैं। तो देखिए हम बात करते हैं यहाँ पर जो मेन मेन इंपॉर्टेंट जो हिमालय पर्वत है हमारा उसके अंदर पाए जाने वाले जो दर्रे हैं उनके बारे में। तो देखिए यहाँ पर जो है एक हमारा जो केंद्र शासित प्रदेश जो बन चुका है अब कौन सा है, जम्मू एंड कश्मीर और लद्दाख, आप यहाँ पर बोल सकते हैं लद्दाख को भी लिख सकते हैं। ठीक है, इनके अंदर ये मिलते हैं। और इसके साथ साथ राज्य की बात करें तो हिमाचल प्रदेश जहाँ जहाँ से हिमालय हमारा क्रॉस करता है, ठीक है, जिन जिन स्टेट से होकर निकलता है। तो देखिए यहाँ पर हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश और मणिपुर, यहाँ पर जो है ये पासेस दिए गए हैं। अगर हम बात करें डेक्कन रीजन की, जो प्रायद्वीपीय भारत है, प्रायद्वीपीय भारत किसको बोला जाता है, जो तीन तरफ से पानी से घिरा होता है उसको प्रायद्वीपीय भारत कहा जाता है। तो ये नीचे वाला जो डेक्कन वाला रीजन है वहाँ पर अगर हम बात करें तो महाराष्ट्र और केरला के अंदर भी कुछ पासेस आप देख सकते हैं। ठीक है, तो आइए डिस्कस करते हैं सबसे पहले जम्मू एंड कश्मीर के बारे में। हालांकि इसमें के अंदर देखिए इस तरीके से काफ़ी सारे पासेस आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये काफ़ी सारे पासेस हैं जो जम्मू एंड कश्मीर के अंदर लोकेटेड हैं, लेकिन मेन कुछ इंपॉर्टेंट हैं जिनके बारे में हम देखेंगे। तो देखिए यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट दर्रों के बारे में हम देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर पहले इनकी लोकेशन देख लीजिए। जैसे यहाँ पर एक अघिल पास है, काराताग, खारदुंग, खारदुंगला, शेषारला, लानाकला, पेंसिला, बारालाचाला, चांगला, जाराला, इमिसला। ठीक है, तो ये सारे के सारे यहाँ पर जो जिला आप देख सकते हैं, बुर्जिल पास देख सकते हैं, पीर पंजाल और बनिहाल पास। इनसे रिलेटेड काफ़ी सारे क्वेश्चन जो है वो एग्जाम में आते हैं कि ये जो पासेस हैं वो कहाँ पर लोकेटेड हैं और ये किस किस को कनेक्ट करते हैं। कई बार ये भी जो आता है और कौन सी श्रेणी में ये लोकेटेड है ये भी आ सकता है। तो देखिए सबसे पहले इंपॉर्टेंट पास की बात करें तो कराकोरम, ये जो है भारत का सबसे ऊंचा दर्रा है। ठीक है, भारत का सबसे ऊंचा दर्रा किसको बोला जाता है, ये कराकोरम दर्रा। ठीक है, तो इसकी समुद्र तल से जो ऊंचाई है पाँच हज़ार छः सौ चौवन मीटर जो है इसकी समुद्र तल से ऊंचाई है और ये कराकोरम जो पर्वत श्रेणी है उसके अंदर आता है। ठीक है, और ये पाक के कब्जे में है क्योंकि आपने पता है कि ये वाला रीजन जो है उन्होंने जो इन ये वाला रीजन जो है वो जो पाक ने अपने कब्जे में ले रखा है, जिसको पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर भी बोला जाता है। कश्मीर का ये हिस्सा पाकिस्तान ने इसके ऊपर कब्जा किया हुआ है। तो ये जो है कश्मीर वाला हिस्सा जो कि पाकिस्तान के पास है उसको चीन से जोड़ता है यहाँ पर, ठीक है। आगे देखिए जोजिला दर्रा, जोजिला दर्रा की बात करें तो देखिए ये है जोजिला दर्रा। तो इसकी बात करें हम, इसकी समुद्र तल से ऊंचाई जो है 3528 मीटर है और ये कश्मीर को किससे जोड़ता है, जो कश्मीर वैली है उसको लेह से जोड़ता है। लेह किसकी कैपिटल है, लद्दाख की, ठीक है, तो उससे जोड़ता है। और ये जास्कर श्रेणी का पार्ट है, जास्कर श्रेणी इस तरीके से यहाँ से जाती है, उसका पार्ट है। आगे देखिए पीर पंजाल दर्रा, पीर पंजाल दर्रा आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये रहा पीर पंजाल दर्रा। इसकी समुद्र तल से ऊंचाई जो है वो 3490 मीटर है और ये पीर पंजाल जो श्रेणी है उसके अंदर आता है। यहाँ से पीर पंजाल श्रेणी जाती है, उसके अंदर से आता है, इसको आप देख सकते हैं, ये यहाँ पर जम्मू एंड कश्मीर के अंदर लोकेटेड है। पीर पंजाल के बारे में अगर हम देखें तो पीर पंजाल के बारे में एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन हम देख लेते हैं कि पीर पंजाल जो है जम्मू एंड कश्मीर वैली का जोड़ने वाला एक आप बोल सकते हैं बिल्कुल शॉर्टेस्ट और ईजीएस्ट मेटल रोड के थ्रू बनाया गया रोड था, ठीक है। इस दर्रे के ऊपर से ये रोड बना दिया गया था जो, लेकिन जैसे ही India का पार्टीशन हुआ तो इस दर्रे को उस टाइम पर बंद कर दिया गया था, ठीक है। आगे देखिए बेनीहाल दर्रे के बारे में बात करें तो बेनीहाल दर्रे की ऊंचाई जो है 2832 मीटर है। ये भी पीर पंजाल श्रेणी के अंदर आता है और ये जम्मू को श्रीनगर से जोड़ता है। बेनीहाल दर्रा आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये रहा बेनीहाल दर्रा, और इसी के अंदर से जो जवाहर टनल है वो इसी के अंदर से जाती है, ठीक है, इसी दर्रे के अंदर से जवाहर सुरंग इसी दर्रे में बनी हुई है। और जम्मू से श्रीनगर जाने वाला जो एन एच, जो नेशनल हाईवे है वन ए, वो भी इसी दर्रे से होकर गुजरता है, ठीक है। तो आपने ये चीज़ें याद रखनी है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आप देख सकते हैं ये बेनीहाल दर्रा है जो कि श्रीनगर को किससे जोड़ता है, जम्मू से जोड़ता है। आगे देखिए बात करते हैं बुर्जिल दर्रे के बारे में। तो देखिए बुर्जिल दर्रा ये यहाँ पर आप देख सकते हैं, बुर्जिल दर्रे की लोकेशन है। तो देखिए इसकी ऊंचाई जो है चार हज़ार सौ मीटर है और ये जो है श्रीनगर को गिलगिट बल्तिस्तान वाला जो रीजन है जो कि पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर के अंदर पड़ता है उसके साथ जोड़ता है। यानी श्रीनगर को जो पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर है ये गिलगिट बल्तिस्तान वाला जो रीजन है वहाँ से जोड़ता है, ठीक है। आगे देखिए अघिल पास, अघिल पास की बात करें तो ये देखिए ये कराकोरम रेंज के अंदर पड़ता है अघिल पास, ये देखिए यहाँ पर, तो अघिल पास जो है वो कराकोरम रेंज के अंदर पड़ता है और ये जो है जो पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर है उसको किससे जोड़ता है, चाइना से जोड़ता है। आगे देखिए खारदुंगला, खारदुंगला की बात करें तो खारदुंगला जो है ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये जो है लद्दाख को तिब्बत से जोड़ता है। लद्दाख को किससे जोड़ता है, तिब्बत से। लद्दाख के अंदर ये लेह के पास से है, ठीक है, लेह के पास लोकेटेड है जो लद्दाख की कैपिटल है। देखिए ये जो है वर्ल्ड का हाईएस्ट मोटरेबल रोड है, वर्ल्ड का हाईएस्ट मोटरेबल, मोटरेबल मतलब जिसके ऊपर जो है व्हीकल आ जा सकते हैं, मोटरेबल रोड आप इसको बोल सकते हैं। तो देखिए ये जो है वर्ल्ड का, ना कि India का, वर्ल्ड का, पूरे वर्ल्ड का हाईएस्ट जो है आप इसको बोल सकते हैं, ठीक है। दूसरे नंबर पर अगर हम बात करें तो वर्ल्ड का ही चांगला, ये चांगला, वर्ल्ड का ही सेकंड नंबर पर मोटरेबल रोड है चांगला, लेकिन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है यहाँ पर ये खारदुंगला, ठीक है। तो आपने याद रखना वर्ल्ड का हाईएस्ट जो मोटरेबल रोड है और ये सेकंड हाईएस्ट वर्ल्ड का मोटरेबल रोड है, ठीक है। तो ये दोनों क्या करते हैं, तिब्बत को जोड़ते हैं, यानी तिब्बत को किससे जोड़ते हैं, लद्दाख रीजन से जोड़ते हैं। तो ये आपने याद रखना है। आगे देखिए यहाँ पर काराथांग, काराथांग ये जो है कराकोरम रेंज के अंदर पड़ता है। ये ऊपर वाली जो रेंज है ये कराकोरम रेंज है, ठीक है, यहाँ पर ऊपर की तरफ जो आती है, फिर यहाँ पर जास्कर रेंज है, फिर लद्दाख रेंज है, ठीक है। तो यहाँ पर याद रख सकते हैं आप, ये जो काराथांग है ये भी जो कराकोरम श्रेणी के अंदर पड़ता है और ये भी आप देख सकते हैं कि India यानी जो कश्मीर का एरिया है या लद्दाख का एरिया है उसको किसके साथ जोड़ता है, तिब्बत के साथ जोड़ता है। ये भी लनाक ला, पेंसिला, ये जो है छोटे छोटे, इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन छोटे छोटे दर्रे हैं, इनको याद रख सकते हैं। तो इनकी इंपॉर्टेंस जैसे पेंसिला है, पेंसिला जो है ये क्या करता है, ये लेह को कारगिल से जोड़ता है, लेह को कारगिल से जोड़ता है, यानी ये भी लद्दाख रीजन के अंदर है, ठीक है। तो आप इस तरीके से इनको याद रख सकते हैं कि ये सभी जो है एरिया जो है ये किसके साथ जुड़े हुए हैं, ये जो है तिब्बत को किसके साथ जोड़ते हैं, इस तरफ जो लोकेटेड है ये तिब्बत को जोड़ते हैं India के साथ या श्रीनगर या लद्दाख के साथ आप बोल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मेन मेन इंपॉर्टेंट जितने भी जम्मू एंड कश्मीर के जितने भी दर्रे थे वो हमने कवर कर, कर लिए हैं। आगे देखते हैं हिमाचल प्रदेश के दर्रे। हिमाचल प्रदेश के अंदर जो है मेनली अगर हम बात करें तो चार इंपॉर्टेंट दर्रे आते हैं। चार इंपॉर्टेंट कौन से, एक तो देवास, दूसरा है रोहतांग, जेलेपला एंड शिपकिला, ठीक है। तो ये जो है इसके इम्पोर्टेंट जो है दर्रे आते हैं। देखिए यहाँ पर एक बारालाचा ला भी है, यहाँ पर ये देखिए ये, ये बारालाचा ला, ठीक है, ये बीसी श्रेणी के अंदर लोकेटेड है। तो देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं बारालाचा ला के बारे में। तो बारालाचा ला जो है मंडी, जो कि किसके अंदर है, हिमाचल प्रदेश के अंदर है, मंडी को लेह से जोड़ता है और ये जास्कर श्रेणी का पार्ट है। किसका पार्ट है ये, जास्कर श्रेणी का पार्ट है और इसकी ऊंचाई जो है 4843 मीटर है। आगे देखिए शिपकिला दर्रा, शिपकिला दर्रा जो है इसकी ऊंचाई जो है 4300 मीटर है, ये भी जो जास्कर श्रेणी है उसका पार्ट है। तो आप देख सकते हैं ये शिपकिला दर्रा जास्कर श्रेणी का पार्ट है और ये शिमला को तिब्बत से जोड़ता है। शिमला, इधर शिमला है और इधर तिब्बत है, ठीक है। और जो सतलुज रिवर है, जो सतलज रिवर है वो हमारी इसी दर्रे से प्रवेश करती है। कौन से दर्रे से, शिपकिला दर्रा से। आगे बात करते हैं रोहतांग दर्रा। रोहतांग दर्रा जो पीर पंजाल श्रेणी है, ये जो जहाँ पे ये पीर पंजाल है इस श्रेणी के अंदर है, पीर पंजाल श्रेणी के अंदर है और इसकी समुद्र तल से ऊंचाई 4620 मीटर है। ये मनाली को लेह से जोड़ता है, ठीक है। ये इस तरफ मनाली और ऊपर की तरफ लेह है तो उसके साथ इसको जोड़ता है ये रोहतांग। आगे देखिए देवास, देवास की अगर हम बात करें तो ये जो है किसको जोड़ता है, ये जो है कुल्लू को स्पीति, स्पीति वैली, कुल्लू वैली और स्पीति वैली दोनों ही, दोनों ही हिमाचल के अंदर हैं, इनको आपस में जोड़ता है ये, ठीक है। कुल्लू वैली और स्पीति वैली को दोनों को जोड़ता है। तो ये थे इंपॉर्टेंट दर्रे जो कि हिमाचल प्रदेश के अंदर पड़ते हैं। तो देखिए ये चार दर्रों के बारे में हमने बात की थी, एक बारालाचा दोनों बॉर्डर पे पड़ता था वो, ये यही यही वाला बारालाचा ये बॉर्डर के आसपास पड़ता है। आगे देखिए रोहतांग के बारे में हमने बात की, ये शिपकिला दर्रा जिससे सतलज रिवर जाती है और देवास पास, ये हमारे हिमाचल के रीजन के अंदर जो पास पड़ते हैं वो हैं। आगे देखिए उत्तराखंड की बात करें तो उत्तराखंड के अंदर जो है मेन तीन इंपॉर्टेंट दर्रे हैं, हालांकि और भी दर्रे हैं उनके बारे में भी हम बात करेंगे। तो देखिए सबसे पहले बात करते हैं, ये देखिए ये सारे के सारे जो दर्रे आपको दिखाई दे रहे हैं ये जो है उत्तराखंड के अंदर है, जैसे थांगला, मानाला, नीतीला, बा, बालचा दुर्रा और मंगसा दुर्रा और लिपू लेक और मुलिंगदा ला। इन सब की खास बात यह है कि ये उत्तराखंड को किससे जोड़ते हैं, ये जो है उत्तराखंड को जोड़ते हैं यहाँ पर जो तिब्बत वाला रीजन है उसके साथ जोड़ते हैं। तो देखिए लिपू लेक काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये उत्तराखंड का जो पिथौरागढ़ जो जनपद हुआ करती थी वहाँ से उसके पास में ये पड़ता है और इसकी ऊंचाई जो है वो पाँच हज़ार तीन सौ चौंतीस मीटर है, ठीक है। ये पिथौरागढ़ को तिब्बत के तालाकोट से जोड़ तकलाकोट से जोड़ता है, ठीक है। जो उत्तराखंड के अंदर जो पिथौरागढ़ राज्य था, जो जनपद हुआ करता था, उसको तिब्बत के साथ जोड़ता है। और जो कैलाश मानसरोवर की जो यात्रा की जाती है, जो कैलाश पर्वत है जो कि तिब्बत के अंदर लोकेटेड है, तो उसकी यात्रा में ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, क्योंकि जो यात्री हैं वो इसी दर्रे से होकर यहाँ पर जाते हैं, यानी भारत के जो यात्री हैं वो इसी दर्रे का प्रयोग करते हुए जो है यात्रा करते हैं। आगे देखिए माना दर्रा, माना दर्रा का नाम जो है उत्तराखंड का जो एक अंतिम गांव है, लास्ट गांव है, जिसका नाम है माना, ठीक है, तो वो जो है 5545 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। उसी के साथ ये जो है तिब्बत को जोड़ता है, उसी गांव के साथ, और उसी गांव के नाम पर इसका नाम जो है माना दर्रा रखा गया है। आगे देखिए नीति दर्रा की बात करें तो ये भी जो है इसकी हाइट अगर हम बात करें तो पाँच हज़ार अड़सठ मीटर के करीब है और ये भी उत्तराखंड को तिब्बत से जोड़ता है। और बाकी सारे दर्रे जो जैसे आप देख रहे हैं तो यहाँ पर दूसरे जैसे लिपू लेक की हमने बात कर ली, मांगसा दुर्रा, मांगसा दुर्रा, बलचा दुर्रा, ये सारे के सारे भी आप क्या करते हैं, ये सभी भी जो उत्तराखंड है उसको किससे जोड़ते हैं, उत्तराखंड को तिब्बत से जोड़ते हैं। तो ये चीज़ आपने याद रखनी है, इसके अंदर और ज़्यादा इंपॉर्टेंट कुछ नहीं है, बाकी सभी यही है, ठीक है। और मेनली ये जो है इनके थ्रू क्या की जाती है, कैलाश मानसरोवर की यात्रा जो है वो इनके थ्रू की जाती है। आगे देखिए सिक्किम के बारे में बात करूँ तो यहाँ पर दो इंपॉर्टेंट दर्रे हैं, एक नाथुला दर्रा और दूसरा जेलेपला दर्रा। तो देखिए नाथुला दर्रा की अगर हम बात करें तो ये चार हज़ार तीन सौ दस मीटर की ऊंचाई पर है और ये जो है चुंबी घाटी से जोड़ता है सिक्किम को। चुंबी घाटी, चुंबी घाटी कौन सी है, ये ये जो ट्राई जंक्शन पर है, यहाँ पर चाइना है, यहाँ पर India है और यहाँ पर जो है भूटान है। तो ये जो है इन तीनों के बीच में जो ये घाटी आपको दिखाई दे रही है इसको चुंबी घाटी बोला जाता है, जहाँ पर आपने डोकलाम जो स्टैंड ऑफ भी देखा था, डोकलाम रीजन यहीं पर पड़ता है, जहाँ पर जो है India, जो चाइना और India की आर्मी जो है वो आमने सामने आकर खड़ी हो गई थी और काफ़ी लंबे टाइम तक ये एक दूसरे के सामने खड़ी रही थी, ठीक है। तो ये देखिए इसका काफ़ी ज़्यादा महत्व है क्योंकि जो उन्नीस सौ बासठ का जब चाइना का और India का जब युद्ध हुआ था उस टाइम पर इसको बंद कर दिया गया था, लेकिन दो हज़ार छह में दोबारा से इसको खोल दिया गया था। किसके लिए, ट्रेड के लिए। तो मोस्टली जो है India का जो चाइना से ट्रेड है वो 80 परसेंट ट्रेड इसी रास्ते से होकर जाता है, इसी रास्ते से होकर जाता है, ठीक है। तो इसलिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नाथुला दर्रा। और पुराने टाइम पर अगर हम बात करें कि जो सिल्क रोड के अंदर भी इसका काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल रहा है, क्योंकि उस टाइम पर जो है सिल्क रोड इससे होकर भी गुजरता था। आगे बात करते हैं जेलेपला। जेलेपला ये यहाँ पर देख सकते हैं आप, ये जो है India को भूटान से जोड़ता है, ठीक है, India को भूटान से जोड़ता है। और इस ये कितनी हाइट पर है, 4270 मीटर की हाइट पर है और तीस्ता नदी के द्वारा इसका निर्माण किया जाता है, ठीक है। आगे देखिए अरुणाचल प्रदेश के अंदर भी कुछ दर्रों के नाम हम यहाँ पर देख सकते हैं, जैसे कि बोमडिला, बुमला, थुंगला, दिहांग और दीफू। तो देखिए इनमें मेन इंपॉर्टेंट यही है कि ये सारे के सारे दर्रे जो आप चार दर्रे यहाँ पर देख रहे हैं, ये तिब्बत को किससे जोड़ते हैं, तिब्बत को जोड़ते हैं ये अरुणाचल प्रदेश से, ठीक है। और दीफू की बात करें तो दीफू दर्रा जो है तीनों के ट्राई जंक्शन पर है, किसके, एक म्यांमार, India एंड चाइना, इसको आप याद रख सकते हैं, ठीक है। अगर हम बात करें जो ब्रह्मपुत्र रिवर जो है कौन से दर्रे से प्रवेश करती है, तो यांग, ये जो है यांगयाप दर्रा, यांगयाप दर्रा यहाँ पर है, यहाँ से ये प्रवेश करती है, ठीक है, यांगयाप दर्रे से ये प्रवेश करती है। बोमडिला दर्रा की अगर हम बात करें तो इसकी हाइट जो है 2217 मीटर है और ये तवांग रीजन को, जो अरुणाचल प्रदेश का जो तवांग रीजन है उसको तिब्बत के साथ जोड़ती है और यहीं पर एक तवांग रीजन के अंदर ही प्रसिद्ध बौद्ध का मठ है, ठीक है, आप यहाँ पर देख सकते हैं बोमडिला। यांगयाप ये यहाँ पर लोकेटेड है यांगयाप, अगले पिक्चर के अंदर हम देखेंगे इसको यांगयाप को। आ, इसी से दर्रे से क्या करती है, ब्रह्मपुत्र रिवर जो है वो India के अंदर प्रवेश करती है। दीफू दर्रा ये जो है हमने देखा तीनों के ट्राई जंक्शन पर स्थित है। आगे देखिए तुज्जू दर्रे के बारे में बात, देखिए ये यांगयाप दर्रा, यांगयाप यहीं से जो है ब्रह्मपुत्र रिवर प्रवेश करती है। ये बोमडिला, यहीं पर बोमला था और यहाँ पर हमने देख लिया। ये कुछ और दर्रे, दीफू दर्रा आप यहाँ पर देख सकते हैं। आगे देखिए तुज्जू दर्रा, तुज्जू दर्रा के बारे में बात करें तो ये इम्फाल को म्यांमार से जोड़ता है। ये देखिए इम्फाल यानी ये मणिपुर राज्य है और इम्फाल की कैपिटल यहाँ पर, और ये जो है इसको म्यांमार से जोड़ता है। आगे देखिए केरल की बात करें तो केरल के अंदर भी दो दर्रे हैं, एक पालघाट और दूसरा सेनकोटा। तो देखिए पालघाट जो है इसकी ऊंचाई जो है वो 300 मीटर है। 300 मीटर अगर आप समुद्र के लेवल से अगर हम हाइट मापे तो ये 300 मीटर की ऊंचाई पर है। और ये जो केरल का जो कोझिकोड जो शहर है उसको कोयम्बटूर से जोड़ता है, जो कि तमिलनाडु का शहर है। और ये किसके अंदर है, जो अन्नामलाई यानी नीलगिरी की जो पहाड़ियाँ हैं उसके अंदर जो अन्नामलाई की जो चोटियाँ हैं वहाँ पर ये दर्रा पड़ता है, ठीक है। तो पालघाट आपने याद रखना 300 मीटर की ऊंचाई पर है, केरल को तमिलनाडु के शहर के साथ जोड़ता है। आगे देखिए सेनकोटा, सेनकोटा की अगर हम बात करें तो इलायची की पहाड़ियों में, ये देखिए यहाँ पर, यहाँ पर हमने देखा ये पालघाट है, ठीक है, ये इनकी पहाड़ियों में। आगे देखिए यहाँ पर जो है सेनकोटा, सेनकोटा जो कार्डामम की जो हिल्स हैं यानी इलायची की पहाड़ियाँ इसको बोला जाता है। तो कार्डामम जो हिल्स हैं उसके 200 मीटर की ऊंचाई पर आप इसको बोल सकते हैं। और जो केरल का तिरुवनंतपुरम जो शहर है उसको मदुरई से जोड़ते हैं, ठीक है।
मदुरई किसका शहर है? तमिलनाडु का। आगे देखिए महाराष्ट्र के अंदर भी यहाँ पर दो घाट हैं, एक थाल घाट और एक भोर घाट, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं थाल घाट और भोर घाट। तो देखिए थाल घाट जो है मुंबई को नासिक से जोड़ता है, मुंबई को नासिक से जोड़ता है। अगर हम बोर घाट की बात करें तो इसकी ऊंचाई जो है 548 मीटर है और ये मुंबई को क्या करता है, पुणे के साथ जोड़ता है, मुंबई को पुणे के साथ जोड़ता है और साथ में चेन्नई के साथ भी जोड़ता है। और जो नेशनल हाईवे है, नेशनल हाईवे 48, ये जो कि मुंबई से चेन्नई जाता है, इसी दर्रे से होकर जाता है, ठीक है, मुंबई को चेन्नई से जोड़ने वाला मार्ग। तो यहाँ पर आप जो है इन दर्रों को दोबारा से देख सकते हैं, जैसे हमने देखा तो पूरा का पूरा जो है, वैसे तो हम मैप के थ्रू देख चुके हैं, ये थाल घाट, बोर घाट, पा, पाल घाट और यहाँ पर जो है सेनकोटा हमने देखा, बनिहाल दर्रा, पीर पंचाल, बुर्जिल दर्रा, जोजिला और यहाँ पर जो है खारदुंगला हमने देखा, अगिल पास, काराताग और ये काफ़ी सारे दर्रे जो हैं ये हमने देखे हैं। तो स्टेट वाइज हम ये सब देख चुके हैं। ये फिर से आप जो है थोड़ा सा और जूम करके इनको देख सकते हैं। कुछ एक और घाट हैं जैसे असीर घाट, असीर घाट ये जो है एमपी मध्य प्रदेश के अंदर पड़ता है और ये सतपुड़ा रेंज के अंदर है, सतपुड़ा रेंज के अंदर। और ये क्या करता है, ये नर्मदा की जो वैली है, नर्मदा रिवर की जो वैली है उसको ताप्ती रिवर की वैली से जोड़ता है, ताप्ती रिवर वैली से जोड़ता है, ठीक है। ये आपने याद रखना है असीर घाट। असीरगढ़, असीरगढ़ घाट की बात करें तो ये इसकी, अगर हम गोरम घाट की बात करें तो ये अरावली रेंज के अंदर पड़ता है और राजस्थान के अंदर, अरावली रेंज के अंदर राजस्थान के अंदर पड़ता है। और ये क्या करता है, मेवाड़ को, मेवाड़ को मारवाड़ से जोड़ता है, ठीक है, मेवाड़ को मारवाड़ से जोड़ता है, अरावली रेंज के अंदर पड़ता है, राजस्थान के अंदर पड़ता है, ठीक है। तो ये है गोरम घाट और ये असीरगढ़ घाट। एक और यहाँ पर था, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये गोरम घाट है यहाँ पर, और ये हल्दी घाट है यहाँ पर असीरगढ़ पास आप देख सकते हैं। तो देखिए हल्दी घाटी जो है ये भी राजस्थान के अंदर पड़ता है और ये भी अरावली रेंज का पार्ट है। और हल्दी घाटी क्यों बोला जाता है, क्योंकि यहाँ के जो माउंटेन पासेस हैं वहाँ पर जो मिट्टी मिलती है, वहाँ की जो सोयल है, मिट्टी जो है वो बिल्कुल हल्दी के जैसे कलर की है, इस वजह से इसका नाम जो है हल्दी घाटी रखा गया था। यानी यहाँ की जो वैली है, यहाँ की जो घाटी है, वहाँ पर जो है जो मिट्टी मिलती है यहाँ के माउंटेन्स के साथ में, तो वो जो मिट्टी है वो हल्दी के जैसे कलर की है, तो इसी वजह से जो है इसका नाम हल्दी घाटी रखा था। और हल्दी घाटी काफ़ी ज़्यादा फेमस भी है क्योंकि आपने राणा प्रताप का नाम सुना होगा, जो कि मेवाड़ के राजा थे राणा प्रताप, तो उनका किसके साथ, अकबर के साथ युद्ध हुआ था, हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था 1576 के अंदर, तो इसकी वजह से भी इसकी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। तो आप देख सकते हैं ये भी अरावली का ही पार्ट है, ठीक है। तो ये उदयपुर के पास में पड़ता है, उदयपुर के लगभग 40 किलोमीटर के पास में पड़ता है ये, ठीक है। तो यहाँ पर भी आप इनके ऊपर पूरी की एक नज़र डाल सकते हैं जितने भी दर्रे हैं। तो देखिए यहाँ पर एक मिंता का, मिंता का पास और याद रख सकते हैं आप। मिंता का पास क्या है, ये जो है तीनों के ट्राई जंक्शन पे पड़ता है, पाकिस्तान, आ, India अफगानिस्तान, इन तीनों के ट्राई जंक्शन पर है ये मिंटाका, ठीक है। पिरपिक पास की बात करें तो ये इसके नॉर्थ में पड़ता है पिरपिक पास, ये भी जो है क्या करता है, पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर को किससे, चाइना के साथ जोड़ता है, ठीक है। बाकी हम ये अगिल पास वगैरह ये हम कर चुके हैं, काराकोरम पास, ये हमारे सारे के सारे कंप्लीट हो चुके हैं। फिर भी आपको कोई डाउट होता है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। If you like the video then please like, share and subscribe our channel, press the bell icon for the further notification of video. Thank you, thank you for watching the video.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.